दर्मशाला में मां बगला मुखी ट्रस्ट की और से स्मासीबा में एक और कदम आगे बढ़ाया है बगला मुखी ट्रस्ट के महंत रज़त गिरी की अगुबाई में कजलोट पंचयत के परदान के तथ्वादान में उन महलाओं को गरम कम्बल समीथ जरूरी साजो सामार मुहिया करवाया गया जिनके सर से उनके परिवार के मुख्यों का साया उठ चुका है इतना ही नहीं, इन महलाओं की स्तिती परिवार ही नहीं सम्याज में भी इतनी नाजुक हो चुकी थी की इनके गर में दो जुन की रोटी का जुगार करने में भी काफी दिक्कतों का सामना करना पढ़ रहा है बगला मुकी मंदी ट्रस्ट के महंत को जब इस बावत जानकारी मिली तो उन्होंने तुरंट अपने ट्रस्ट के सदस्यों की मारफत कजलोट पंचायत के परदान से संपर्क किया और इस दिशा में एक कदम आगे बढ़ाते हुए उन महलाओं को स्वास्ते से लेकर ज़रूरी घरेलू सामार मोहिया करवाने की बात कही और प्रास्मिक स्तर पर उनको गरम कंबल मास्त के सैनिटाइजर समेथ दूसरी चीजे महया करवाई इस मौके पर मा बगला मुखी ट्रस्ट के महत रजज़त किरी ने कहा कि इस तरह से समास्तेवा में हाथ बड़ आने का सोबाग्या प्रावत हुए है हमारे पुर्खे भी मां की करवा से इसी तरह समास्तेवा में अपना अंश्यदान किया करते थे और आज बो भी इसी दिसा में आगे बढ़ना चाहते हैं ये तो बहुत ही सोभागे की बात है कि हम ये कारे कर सके हैं और हमारा निरंतर यही प्रयास रहेगा कि जो भी जरूरतमंद गरीब हैं जरूरतमंद लोग हैं माताएं हैं बहने हैं घर परिवार हैं जितने भी जरूरतमंद हैं तो हमारा मंदिर जो है वो ये प्रयास करता रहता सदया प्रयास करता आया है पहले भी करता आया है अब भी कर रहा है कि उनके तक हम उनकी जरूरतें जो है उनकी पूरी कर सकें तो ये बहुत सो भागे की बात है हमारे लिए और आगे भी ये हम रंतर प्रयास करते पर जो आदनिये महंतरा जटगिरी बगला मुखी मंदर ट्रस्ट के चेर मैं दोवारा जो लोगों को कंबल और वो दिये गए हैं मैं उनका बहुत बहुत धन्याबाद करता हूं और आगे भी भिविश्या में ऐसा लोगों की सिवा करते रहें और हम सब लोगों के साथ ऐसे जुड़े रहें और बहुत बहुत धन्याबाद करता हूं